नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with Suman Rathore पे। आज मैं आप सभी को बनाना सिखाऊंगी राजस्थान की प्रसिद्ध आलू सोगरी की सब्जी। ये सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, साथ ही बहुत गुणकारी भी होती है। कई जगह सोगरी को मोगरी भी कहा जाता है, तो मैं इसे यहाँ पर सोगरी ही कहूँगी। तो चलिए बिना किसी देरी के इस स्वादिष्ट सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक प्लेट में पूरी 250 ग्राम सोगरियाँ ले ली हैं। ये कुछ इस तरह से दिखती हैं, एकदम फ्रेश और कच्ची सोगरियाँ ली हैं मैंने यहाँ पर। इन्हें मैंने धो करके साफ़ कर लिया है। अब इन्हें हम काटेंगे यहाँ पर। तो इसके पीछे का और ये आगे का जो पोर्शन आपको दिख रहा है, इसे आपको काट करके अलग कर देना है, क्योंकि ये बहुत ही सख्त होता है। सब्ज़ी इससे बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती है। तो ये 3 से 4 सोगरियों को मैं इस तरह से इकट्ठा करूँगी और इसके आगे का और पीछे का पोर्शन मैं यहाँ पर कट कर लूँगी। ये आप ज़रूर करिएगा। इसको काटने से जो हमारी सब्ज़ी है वो आसानी से पक जाती है, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो यहाँ पर मैं एक दूसरा बर्तन ले रही हूँ। इसके अंदर हम इन सोगरियों को छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट लेंगे यहाँ पर। तो सेम इसी तरीके से मैं 3 से 4 सोगरियाँ इस तरह से लूँगी और फिर इसके आगे का और पीछे का पोर्शन हम काट करके अलग कर देंगे और इसे हम इस बोल में काट लेंगे यहाँ पर। तो कोशिश कीजिएगा आप सोगरियाँ जो ले वो एकदम फ्रेश और कच्ची हो, उसी से सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सोगरियों को काट लिया है। अब इन्हें हम साइड में रख देंगे और सब्ज़ी के लिए अब हम मसाला बना करके तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है। बाउल के अंदर सबसे पहले हम लहसुन डालेंगे यहाँ पर। तो 2 बड़े चम्मच जितना मैं इसमें बारीक कुटा हुआ लहसुन डाल दूँगी। अब इसके अंदर हम 2 छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे यहाँ पर और 2 छोटे चम्मच ही इसके अंदर अब हम धनिया पाउडर डाल देंगे। अब इसके अंदर मैं स्वाद अनुसार यहाँ पर नमक डाल दूँगी और अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर इसके अंदर आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है इसमें, बस थोड़ा सा पानी डालना है। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। तो सारे मसालों को आपको पानी के अंदर अच्छे से मिला लेना है। तो देखिए मैंने सारे मसालों को यहाँ पर मिला लिया है। तो मसाला हमारा बनकर यहाँ पर एकदम रेडी है। इसे हम साइड में रख देते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई को गर्म कर लिया है। इसमें हम सबसे पहले तेल डालेंगे। तो 1/4 कप मैंने यहाँ पर तेल लिया है, यानी कि 4 बड़े चम्मच। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। तो तेल हमारा यहाँ पर गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हम 1 छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरे को हम थोड़ा सा इस तरह से चलाते हुए पका लेंगे। अब इसके अंदर हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे यहाँ पर और 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तो अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप हरी मिर्च और ऐड कर सकते हैं। अब इन दोनों चीज़ों को हम यहाँ पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि जो हमारे प्याज हैं वो लाल ना हो जाए। तो देखिए जो हमारे प्याज हैं वो यहाँ पर लाल हो चुके हैं। अब इसके अंदर जो हमने मसाला बना करके तैयार रखा था वो मसाला डाल देंगे इसके अंदर और जो कटोरी में थोड़ा बहुत मसाला लग रहा है इसमें भी मैं थोड़ा सा पानी डाल करके ये भी इसमें डाल दूँगी। अब आपको इसे इस तरह से चलाते हुए पका लेना है। तो एक बार मैं इस तरह से इसको मिक्स कर लूँगी यहाँ पर। इसके बाद इसे हम ढक कर के पकाएंगे। तो देखिए मसाला यहाँ पर मिक्स हो चुका है। अब इसे हम यहाँ पर ढक देंगे और लगभग दो मिनट तक इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो देखिए दो मिनट हो गई है, जो हमारा मसाला है वो यहाँ पर पक चुका है। आप देख सकते हैं Oil जो है वो यहाँ पर सेपरेट हो गया है और मसाला पक करके एकदम तैयार है। अब इसके अंदर मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालूंगी। तो लगभग आधा कप जितना मैं इसके अंदर यहाँ पर पानी डाल रही हूँ। अगर आपको सब्ज़ी में ग्रेवी ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। अब इस पानी को इसमें हमने अच्छे से मिला दिया है। अब यहाँ पर इसे हम ढक देंगे और ढक करके पानी में उबाल आने तक इसे पकने देंगे। तो देखिए पानी में यहाँ पर उबाल आ चुका है। अब इसके अंदर हमने जो सोगरियाँ काट करके रखी थी वो सोगरियाँ इसके अंदर डाल देंगे। तो सोगरियाँ सारी आपको इसके अंदर डाल देनी है। अब मैं इसके अंदर यहाँ पर दो आलू डाल दूंगी, यानी कि दो medium size के आलू को मैंने इसे काट लिया था। ये आलू भी इसके अंदर हम डाल देंगे। और आलू और सोगरी को मसाले में आपको अच्छे से पहले एक बार मिक्स कर लेना है। दोस्तों अगर आप मेरी और भी राजस्थान स्पेशल रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पे आपको एक लिंक नज़र आ रहा होगा, उस पर आप क्लिक करके मेरी राजस्थान स्पेशल रेसिपीज़ को देख सकते हैं। अब देखिए इसे हम यहाँ पर ढक देंगे और ढक करके लगभग सात से आठ मिनट तक लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो देखिए आठ मिनट हो गई है हमारी सब्ज़ी को पकते हुए यहाँ पर। अब एक बार हम चेक कर लेते हैं कि जो हमारे आलू हैं वो यहाँ पर पके हैं या नहीं। तो इस तरह से मैं एक आलू को यहाँ पर प्रेस करके देखूँगी। तो देखिए जो आलू हैं वो अच्छे से यहाँ पर पक चुके हैं। तो अब इसके अंदर मैं यहाँ पर Garam masala डाल दूँगी। तो लगभग आधी छोटी चम्मच जितना हम इसमें Garam masala डाल देंगे और इसे भी इसके अंदर मिक्स कर देंगे। बहुत ही आसान होता है इस सब्ज़ी को बनाना और खाने में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी होती है। तो देखिए मसाला इसमें मिक्स हो गया है। अब इसे हम ढक देंगे यहाँ पर और एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो एक मिनट हो गई है, जो हमारी सब्ज़ी है वो एकदम बन करके रेडी है यहाँ पर। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है और साथ ही गुणकारी भी होती है ये सब्ज़ी। आप इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो दोस्तों अब इसे हम गर्मा गर्म एक बाउल में सर्व कर देते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।